हेलो दोस्तों नमस्कार। हमारे हाथ में Hung Up injection जो कि सुषमा कंपनी द्वारा बनाया गया Hung Up injection आता है, जो कि 100 एम एल का हमारे हाथ में है। इसकी एम आर पी मैं आपको दिखा देता हूँ, एक सौ पचहत्तर रुपये इसकी एम आर पी है। दोस्तों हंगअप जो इंजेक्शन आता है यह हम अपने पशुओं में कहाँ और किस रोग में यूज करते हैं, सारी जानकारी आपको मैं देने वाला हूँ। दोस्तों जैसे आप जहाँ पर बेलामाइल या फिर कॉन्सीप्लेक्स या फिर रूमेरिक इंजेक्शन को यूज करते हैं, सेम उसी को उसी ट्रीटमेंट में आप इस Hung Up injection का यूज कर सकते हैं उन इंजेक्शन के बदले में। तो दोस्तों जैसे कि आपको मैं बता देता हूँ कहाँ कहाँ पर। दोस्तों सबसे पहले अब बात आप जान जाओ, जब भी आप इस इंजेक्शन का Hung Up injection का यूज करना, पशु का टेम्परेचर 102 के ऊपर नहीं होना चाहिए। इस इंजेक्शन का यूज 102 टेम्परेचर रहे वहाँ पे आप यूज कर सकते हो, लेकिन 102 के ऊपर अगर टेम्परेचर है तो वहाँ पे आप इस Hung Up injection का यूज मत करना, नहीं तो अनेक समस्या हो सकती है। तो दोस्तों जैसा कि आप कहाँ कहाँ पे यूज करते हो, जहाँ पे आपके पशु को डायरिया हो गया है, पतला गोबर करती है, वहाँ पे यूज कर सकते हो। या फिर जहाँ पे आपके पशु को फंगस इन्फेक्शन हो गया है, फंगस बैक्टीरिया हो गया है, वहाँ पे भी आप इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हो। जहाँ पे आपकी पशु दाना चारा नहीं खा रही है, वहाँ पे आप इसका यूज कर सकते हो। जहाँ पे आपकी पशु जुगाली नहीं करती है, वहाँ पे आप इसका यूज कर सकते हो। जहाँ पे आपके पशु को गला घोटू जैसी बीमारी है, वहाँ पे भी आप इस यूज कर सकते हो। जहाँ पे आपके पशु को लीवर फ्लूक जैसी बीमारी है, वहाँ पे भी यूज कर सकते हो। जहाँ पे आपकी पशु को कहीं पर भी आपने देखा होगा पेट में गैस, पे, पेट में आफरे, पेट में दर्द, ऐसी समस्या होती है जहाँ पे आप स्पास्टिक इंजेक्शन का यूज करते हैं हो, करते हो, आप वहाँ पे यूज कर सकते हो स्पास्टिक इंजेक्शन के साथ साथ। तो दोस्तों आप जहाँ तक जहाँ जो जो मैंने आपको बीमारी बता दी है आप वहाँ पे यूज कर सकते हो। उसके साथ साथ आप कहीं पर भी इसका यूज कर सकते हो, लेकिन बस एक बात का ध्यान रखना कि आपके पशु का टेम्परेचर हाई नहीं होना चाहिए, क्योंकि यह Hung Up injection high temperature में यूज नहीं होता है। आप एक बात को ध्यान कर रख लेना, बाकी आप सभी जगह इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हो, किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होगी। उसके साथ साथ यह एक प्रेगनेंसी सेफ दवा है, यानी अगर आपकी पशु गाभिन है तो भी आप इस इंजेक्शन को लगा सकते हो। दोस्तों उसका डोज केवल 10 से 15 एम एल इसका डोज है। आपको यह करीब 100 रुपये के नियर अबाउट मेडिकल स्टोर पे आपको मिल जाएगा। तो वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद हमारे प्यारे यूट्यूब फैमिली मेंबर।